नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। उन तथागत भगवान बुद्ध जी को मेरा कोटि कोटि नमस्कार हो, एवं जिन्होंने मुझे ज्ञान की राह दिखाया उन मेरे आचार्य गुरुवर्य गुरु के चरणों में मेरा शत शत नमन हो। नमो बुद्धाय। आज हम आप लोगों को एक विशेष पद के बारे में बताने वाले हैं। कोई कोई लोग पूछे थे कि आखिर कौन से कर्म से मनुष्य लोक में क्या करने से कोई व्यक्ति शक्र देवराज इंद्र जी का पद पाता है, ऐसा कोई कोई लोग पूछे थे। तो हम सोचे कि कोई बात नहीं, वो भी बता देते हैं। तो आखिर क्या व्रत पालन करने से, क्या व्रतों का फॉलो करने से कोई व्यक्ति मरने के बाद दो देवलोक का मालिक शक्र देवराज इंद्र जी का पद पाता है, आखिर क्या है वो? भगवान बुद्ध जी स्वयं अपने मुख से बताए हैं। संयुक्त निकाय सूत्र पिटक के संयुक्त निकाय के पहला पहले पुस्तक में, उसमें एक संयुक्त है सक्क संयुक्त करके, उसी में कई सूत्र हैं, एक नहीं अनेक सूत्र हैं शक्र देवराज इंद्र जी से संबंधित। तो उसी में से एक सूत्र में भगवान बुद्ध जी बताए हैं कि कौन से कर्म से कोई व्यक्ति शक्र देवराज इंद्र बनता है। कोई कोई लोग कहते हैं आजकल लोग कि सुगति नहीं होता है, देवलोक नहीं होता है, स्वर्गलोक नहीं होता है। अरे वे लोग सच में भगवान बुद्ध की बातों को नहीं जानते, सूत्र पिटक को नहीं जानते। इसलिए अंत में हम अच्छे से विस्तार बता देंगे आखिर क्यों ये शक्र सुगति ये सब ये सब जो हुआ मिलावट, उसको अंत में थोड़ा सा बताएंगे। सबसे पहले बताएंगे क्या कर्म से कोई शक्र देवराज इंद्र का पद पाता है। तो भगवान बुद्ध के समय एक बार लिच्छवी कुमार लोग, लिच्छवी कुमार कहते हैं वैशाली, जो वैशाली नगरी थी ना, अभी वैशाली कहाँ बिहार में आता, उसमें वैशाली नगरी में कुमार लोग रहते थे, उन लोगों को लिच्छवी कहते थे, सभी लोगों को, सुंदर थे बहुत। तो एक बार भगवान बुद्ध जी वैशाली में रहते समय वे कुछ लिच्छवी कुमार लोग आकर भगवान बुद्ध से पूछने कि भगवान क्या कर्म से कोई व्यक्ति मरने के बाद शक्र देवराज इंद्र जी का पद पाता है? तब भगवान कहते हैं कि वो जो अभी जो शक्र देवराज इंद्र जी है, उस समय के बारे में बता दें भगवान बुद्ध जी, उसी के बारे में बताते हैं हम तुम लोगों को कि आखिर वो क्या कर्म किया जिससे मरने के बाद शक्रदेव राजेंद्र का पद पाया। भगवान बुद्ध जी बताते हैं कि वो शक्रदेव राज पहले मनुष्य लोक में था, मचल नाम का गांव था। मचल नाम का गांव में एक तरुण युवक था जिसका नाम था मघ। वो फेमस हो गया कुमार मघ या मघ कुमार के नाम से। बड़ा ही सुशीलवान था वो, पहले गुणवान था, अच्छा व्यक्ति था। वो 7 व्रतों का संकल्प लेता है, 7 व्रत को अपने जीवन में उतारने का दृढ़ संकल्प लेता है। वो क्या संकल्प लेता है, आखिर वो व्रत क्या है? वही 7 व्रत किसी को मरने के बाद शक्रदेवराज इंद्र का पद देता। वो 7 व्रत ही से ही वो तरुण कुमार मघ कुमार पहला व्रत क्या धारण करता है? भगवान बुद्ध कहते हैं कि वो पहला व्रत ऐसे धारण करता है कि मैं प्राण रहने तक, जब तक मेरे शरीर में प्राण है, जब तक मेरी श्वासें चलती रहेगी, तब तक जीवन भर मैं अपने माँ पिता का सेवा करूंगा, माँ पिताजी को सेवा करूंगा। पहला व्रत वो है माँ पिता को सेवा। इसका मतलब वो जीवन भर माँ पिताजी को सेवा करता है। देखिए आजकल कितने लोग हैं जो जीवन भर माँ पिता को सेवा करते हैं, शादी के बाद कुछ समय के बाद बहुत सारे लोग माँ पिताजी को भूल जाते हैं। जो माँ अपने खून को दूध में बदल कर दूध पिलाती है, बाद में वही बेटा शादी होने के बाद, पढ़ लिख लेने के बाद, नौकरी करने के बाद अपनी बूढ़ी माँ का ख्याल रखना छोड़ देता है, अपने बूढ़े पिताजी का ख्याल रखना छोड़ देता है। बहुत आजकल बहुत ऐसा है, सुनने में आता है, न्यूज़ में आता है, लोग मारते हैं, भगा देते हैं। तो वो अच्छा वे अच्छे बेटे का कर्तव्य नहीं है, वो अच्छे लोगों का नहीं है। अच्छे लोग देखिए, वो मघ कुमार पहला व्रत धारण करता है, जीवन भर माँ पिता की सेवा करूंगा, पहला। दूसरा व्रत क्या है? भगवान बुद्ध जी कहते हैं वो कुमार दूसरा व्रत धारण करता है, मैं जीवन भर प्राण रहने तक बड़े बूढ़े लोगों को, बड़े बूढ़े लोगों का आदर सत्कार गौरव करूंगा, गुरुजनों का, जो अपने से बड़े हैं उन लोगों का आदर सत्कार गौरव करूंगा। दूसरा व्रत।
तीसरा व्रत क्या वो धारण करता है? भगवान बुद्ध जी कहते हैं कि मैं जीवन भर मधुर वाणी ही बोलूंगा, कड़वा वाणी कभी नहीं बोलूंगा जीवन भर। चौथा व्रत, चौथा व्रत, मैं जीवन भर चुगली नहीं करूंगा कभी भी, किसी को लड़वाने के लिए भी कभी भी किसी के बीच मतभेद पैदा ना करूंगा, चुगली ना करूंगा। चौथा व्रत। पांचवा व्रत क्या था उसका? भगवान बुद्ध कहते हैं कि वो पांचवा व्रत के रूप में वो संकल्प लेता है कि मैं, कि मैं जीवन भर सत्य ही बोलूंगा, झूठ कभी ना बोलूंगा, झूठ का सहारा भी नहीं लूंगा, चाहे प्राण ही क्यों ना चले जाए, सत्य ही कहूंगा। पांचवा व्रत उस मघ कुमार का। छठा क्या था? वो कुमार व्रत का संकल्प लेता है कि मैं जीवन भर प्राण रहने तक, एक दिन नहीं, एक सप्ताह नहीं, एक महीना नहीं, एक साल नहीं, कब तक, जीवन भर मैं क्रोध नहीं करूंगा, गुस्सा नहीं करूंगा, वैर नहीं बांधूंगा। बाय मिस्टेक अगर गलती से क्रोध आ भी गया तो मैं तुरंत उसे नष्ट कर दूंगा, मैं उस क्रोध को तुरंत भस्म कर दूंगा। कैसा संकल्प है ये, छोटा मोटा नहीं है, जीवन भर के लिए, एक दो दिन के लिए नहीं। सातवां व्रत के रूप में वो धारण करता है कि मैं जीवन भर दान दूंगा, कभी भी मैं लोभी नहीं बनूंगा, कंजूस ना बनूंगा, जो कोई लोग कुछ भी मांगे तो मैं तुरंत दूंगा, मैं हाथ धोकर दान देने के लिए तैयार रहूंगा, मैं दान से खुश हो जाऊंगा, इस प्रकार मैं दानी बनूंगा। भगवान बुद्ध जी कहते हैं कि वो मघ कुमार ये सात व्रतों को धारण कर लेता है जीवन भर के लिए। आसान लगता है क्या ये? अरे कोई कोई लोग कहते हैं कि ठीक है मैं झूठ नहीं बोलूंगा, अगले ही दिन झूठ बोल देता है। कठोर वाणी नहीं बोलूंगा, थोड़ा सा लड़ाई होने के बाद तुरंत गाली गाली ये सब दे देता है, कठोर वाणी बोल देता है। सत्य कहूंगा कहता है, कुछ ही दिनों के बाद मौका आने को तुरंत झूठ बोला जाता है। गुस्सा नहीं करूंगा सोच कर सोचता है, गुस्सा आ जाता है, गुस्सा आने के बाद लड़ाई झगड़ा भी कर लेता है। तो ये एक दिन के लिए वो कुमार संकल्प लिया नहीं, जीवन भर। एवं वो बीच बीच में तोड़ा भी नहीं ये संकल्पों को, ये व्रतों को, अखंड रूप से पालन किया मरने दम तक। देखिए उसके जीवन में और बहुत सारा परेशानी आया वो कुमार के जीवन में, परंतु देखिए वो कैसे उन सब प्रॉब्लम के बीच में सारे कष्टों का सामना करता हुआ आगे बढ़ता है। हम आगे अभी बताते हैं। तो भगवान बुद्ध जी कहते हैं कि वो इस प्रकार वो सात व्रत को धारण कर लिया शुरू में ही, बचपन में ही।
धारण करके अभी जीवन बिताने लगा। अभी जीवन बिताता है कैसे? हमेशा सत्य कहता है, माँ पिता की सेवा करता है, दूसरों को मदद करता है और बहुत दानी बन गया वो, बहुत ज़्यादा दानी बन गया। जहाँ कुआं नहीं रहता था कुआं बनाता है, जहाँ चापाकल नहीं रहता वहाँ चापाकल बैठाता है। किसी जिस किस जिसके पास गरीब के पास घर नहीं है तो उसको घर बना के दे देता है। इस प्रकार रास्ता टूटा हुआ है तो रास्ता बनाता है। इस प्रकार से वो इन अच्छे कार्यों में लग गया। साथ ही साथ वो सातों व्रत फॉलो करता था वो। तो ऐसे अच्छे कार्यों में लगने से क्या होता, उसके फ्रेंड्स बन गए बहुत सारे, कई फ्रेंड्स बन गए। एक फ्रेंड्स कहता कि यार ठीक है, तुमको ये मदद चाहिए तो हम भी मदद करेंगे, हम भी तुम्हारे इस क्या इस योजना में हम भी शामिल होना चाहते हैं। ऐसे कई फ्रेंड्स मिल गए उसके साथ उस अच्छे कार्य में। एक दिन और एक फ्रेंड आता है, वो कहता है भाई मैं बढ़ई का काम जानता हूँ, मैं भी तुमको मदद करना चाहता हूँ, तुम जो काम हो सब हम लोग मिल के करेंगे, तुम्हारा काम बहुत अच्छा है, ऐसे पुण्य का काम। इस प्रकार से तो वो जितने भी लोग आते थे ना, तो ये मघ कुमार पहले बोलता था ठीक है भाई मेरे साथ काम करना है तो सबसे पहले ये पांच काम को करना पड़ेगा। क्या? शील का पालन करना पड़ेगा, हत्या नहीं करना, चोरी नहीं करना, इसके बाद <clears throat> ब्रह्मचारी रहना, शादी है तो शादी हो गया है तो व्यभिचार नहीं करना, झूठ ना बोलना, नशा नहीं करना, और साथ ही साथ हम ये सब फॉलो करते हैं, तुम लोगों को भी जितना हो सके इन व्रतों का पालन करना होगा, जितना हो सके। इस प्रकार से उन लोगों से भी सील पालन करवाया। ऐसे होकर दान देता है। अभी उसके पास बड़ा ही भी था, बाकी फ्रेंड्स लोग थे जो अलग-अलग कामों में मतलब सक्षम थे। तो इस प्रकार ये सब होने के कारण क्या हुआ, पूरे गांव-गांव में, वो गांव में सभी को खुशहाली देने लगा। जिस किसी के पास टूटा हुआ घर है तो सब मिल करके उसको छोटा सा घर बना के देता, रास्ता टूटा है तो रास्ता बनाता, सड़क टूटी है तो सड़क बनाता, कुआं नहीं तो कुआं बनाता, जगह जगह पर पेड़ रोपता है, जो कोई भूखे है तो उसको खाना देता है, जिसके पास वस्त्र नहीं है तो उसको वस्त्र देता है। सब कमेटी सब बन गया था, वैसे कर कर रहा था। उसी के बीच में अपना माँ पिताजी को भी देखता है, सब काम करता है। इस प्रकार अच्छा काम करने लगा वो 7 व्रतों के साथ। लेकिन जानते ही हैं कि जो कोई अच्छे काम को करने लगता है तो कोई ना कोई शत्रु पैदा हो ही जाता है, बाधा आती ही है। उसके बीच भी आ गया, उसके जीवन में भी। पता क्या हुआ, ये सब नशा ये सब छोड़ने से, सीलों का पालन करने से जो वहाँ का मुखिया था गांव का, गांव का मुखिया को जो घूस मिलता था ना, वो घूस नहीं मिलने लगा।
उसका आमदनी क्या हो धीरे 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 कम गया। गुस्सा आया, अरे इन लोग रहेगा तो मेरा पॉकेट पूरा खाली हो जाएगा, ठीक है इन लोगों को ख़त्म करते हैं, हटा देते हैं अपना रास्ते से। सोच चुगली किया, किसको? राजा को। उस समय का जो राजा था उसी राज्य का, राजा के कान में बोल दिया कि महाराज हमारे गांव में एक चोर का एक ग्रुप बन गया है, बहुत सारे लोग भी उसके साथ मिल गए हैं, वो पूरा गांव को ये सबको क्या पूरा उजाड़ रहा है, महाराज आप ध्यान दीजिए थोड़ा, वो ठीक नहीं है। तो राजा सोचा कि अरे मुखिया मतलब गांव का मुखिया मतलब मेन पूरा मालिक है मुखिया गांव का, तो सही बोल रहा होगा। राजा भी बिना सोच विचार किए उन सबको बंदी बना लिया। सैनिकों को आदेश दिया जाओ सबको बंदी बना कर लेकर आओ। सबको बंदी बनाया, बंदी बना करके लाया। कहाँ? राजमहल में। कुछ सुनवाई नहीं, सीधा बोला जाओ सबको मार दो, कैसे हाथी से कुचलवा करके, सबको गाड़ दो यहाँ तक और कुचलवा के मारवा दो। सबको गड़वा दिया। अभी किस लिए? मारने के लिए। क्या दोष है उसका? कुछ नहीं, लोगों का कल्याण करता था। राजा भी मूर्ख था कि कम से थोड़ा सा पूछ ले जा कर कि अरे भाई इन लोग क्या काम किया, क्या क्या करता था, कुछ नहीं, सीधा खत्म कर दो। तो उसका कोई दोष नहीं, लोगों का कल्याण करने गया, हो रहा है क्या उसके साथ बुरा? कहते हैं अच्छे लोगों के साथ बुरा हो जाता। तो परंतु देखिए वो कौन? मघ कुमार, जो व्रत धारण किया था, क्या एक था, क्रोध नहीं करूंगा, क्रोध आ गया तो, क्रोध आ भी गया तो मैं तुरंत उस क्रोध को नष्ट करूंगा। वो क्रोध नहीं किया। देखिए उसका संकल्प, उसका व्रत कितना शक्तिशाली था। सामान्य कोई व्यक्ति होता तो वैसा होने के बाद अरे पूरा गांव का कल्याण भी करने गए, ऊपर से एक मुखिया जी चुगली भी कर दिया, अभी हम लोगों को मृत्युदंड भी दे दिया, अभी मुखिया जी पर भी गुस्सा करेगा, राजा पर भी गुस्सा करेगा कि मूर्ख राजा था, थोड़ा भी सोच विचार नहीं किया, खोज नहीं किया, परंतु वो गुस्सा नहीं किया। अपने मित्रों को कहा कि मित्र तुम में से कोई भी उस मुखिया के प्रति गुस्सा मत करना, राजा के प्रति भी अपने मन में द्वेष मत उत्पन्न करो, उन सभी के प्रति मंगल मैत्री करो, अच्छा विचार सोचो। सामने लाया गया हाथी कुचलने के लिए। मेन कुमार कौन है? मघ कुमार, सात व्रतधारी, असामान्य व्रत धारण किया वो मघ कुमार। अद्भुत है उसका संकल्प, जो व्रत को वो तोड़ा नहीं। प्राण जाने वाला है अभी, अभी हाथी आया, मित्रों को बताया कि मित्र तुम में से कोई भी इस हाथी के प्रति गुस्सा मत करो, इस हाथी को मैत्री चित्त फैलाओ, राजा को भी मैत्री चित्त फैलाओ, और जो हम लोगों को फंसाया उस मुखिया को भी मैत्री चित्त फैलाओ। सारे मित्र बोले जी ओके फ्रेंड, आप ही हमारे मुखिया जी के समान हैं, आपके बातों का हम जरूर पालन करेंगे। ऐसे सारे लोग में से कोई भी गुस्सा ना किया, मैत्री किया। हाथी आया कुचलने के लिए, सबसे आगे वो था मघ कुमार था, मैत्री फैला रहा। अभी उन लोग के मन से गुस्सा नहीं, मैत्री नाम का शक्ति तरंगे निकल रही थी। मैत्री नाम की तरंगे, वो एक से नहीं सबसे 33 लोग थे, वो सबसे तरंगे निकल रही थी। वो निकल के टकराया किससे? हाथी से। हाथी से टकराया कौन सी तरंगे? मैत्री की तरंगे, सत्य की तरंगे, अद्वेष की तरंगे। हाथी बदल गया, आया था चूरनी, चिंघाड़ करके भाग जाता है हाथी। सैनिक लोग सोचा हाथी पागल हो गया, दूसरा हाथी को लाया, दूसरा हाथी भी आया, इन लोग मैत्री कर रहा है, मैत्री की तरंग निकलने से हाथी, दूसरा हाथी भी छोड़ भाग गया, नहीं, नहीं चूरा। कई हाथी मंगवाया, कोई काम नहीं। राजा को बताया गया, राजा का जरूर उन लोगों के हाथ में कुछ जड़ी बूटी होगा, चेक करो जाकर, जड़ी बूटी भी नहीं है, तो जाओ जाके पूछो उन लोगों के पास मंत्र होगा। तो पूछा मंत्र है क्या? हाँ है, बताओ, हम राजा को बताएंगे। राजा आया, राजा पूछा, राजा को बताया हम लोगों का मंत्र है मैत्री, करुणा, दया, अनुकंपा। हम लोग जिसके पास घर नहीं उसको घर बनाते हैं, जिसके पास कपड़ा नहीं उसको कपड़ा देते हैं, जो भूखे उसको भोजन देते हैं, रास्ता टूटा हुआ है तो रास्ता बनाते हैं, कुआं नहीं है तो कुआं बनाते हैं। इस प्रकार का हम, हम लोग काम करते हैं, यही हम लोग का मंत्र है। अरे पर वो मुखिया तो ऐसा ऐसा बात बताया। हाँ वो मुखिया जी हम लोगों के बारे में चुगली किया, ये सत्य है, हम लोग ऐसा ऐसा काम करते थे तो उसका घूसी घूसखोरी खत्म हो गया इसलिए। अच्छा अब मैं समझ गया करके राजा सबको मुक्त करवाया, मुखिया को बुलाया, मुखिया को <laughs> दंड दे दिया, मुखिया पद से हटा दिया, जेल में डाल दिया। जेल में डालने के बाद जो मघ कुमार था इसको विशेष पद दे दिया। विशेष पद दे करके सारा छूट दे दिया, तुमको जो करना है वो करो। राजा समझ गया कि ये आदमी अच्छा है, पूरा छूट दे दिया, धन संपत्ति दे दिया और एक विशेष पद भी दे दिया अपने राजमहल में।
तो अभी मघ कुमार के पास सब कुछ है, धन, संपत्ति, पद, अवसर, अनुमति। इस पर इस ऐसा होने के बाद अपने फ्रेंड्स के साथ मिल करके और और जीवन भर पूरा पुण्य किया, दान दिया, गरीबों को घर बना के दिया, वस्त्र दिया, कुआं बनाया, चापाकल बनाया, सड़क बनाया, पुल बनाया, सारा सारा चीज जनता के लिए किया। इस प्रकार करते करते अपने माँ पिताजी को हमेशा सेवा किया, कभी भी बड़े बूढ़े लोगों का अगौरव ना किया। अगर कोई बड़ा आ रहा है तो खड़ा होकर के इज्जत करता, सम्मान करता। कभी भी वो कठोर वाणी नहीं बोला, ऐसी वाणी जिससे लोगों के दिल को चोट पहुंचे, कभी ना बोला। कभी भी वो चुगली नहीं किया, किसी में भी मतभेद पैदा करने के लिए वो ऐसा काम नहीं किया। जो विदा हो गए उन लोगों को मिला जुलाया, कभी भी झूठ नहीं बोला। सोचिए तो एक दिन नहीं, पूरे लाइफ टाइम में, पूरे जीवन भर सत्य ही कहा। इसके बाद गुस्सा भी नहीं किया। सोचिए तो मरवाने के लिए वैसा करने के बाद नॉर्मल लोगों को कितना गुस्सा आएगा, उतना तो दूर। आजकल थोड़ा सा सिर्फ दो बात बोलने से क्या होता है, तुरंत गुस्सा आ जाता है, तुरंत गुस्सा आ जाता है। आसान नहीं है वो, ऐसा व्रत नॉर्मल लोग को नहीं कर सकता। तो लेकिन जीवन भर गुस्सा नहीं किया और जीवन भर दान दिया। भगवान बुद्ध जी कहते हैं कि वो इन 7 व्रतों को पालन करके जीवन भर मरने के बाद शक्र देवराज इंद्र जी का पद पाया। और वो सारे दोस्त लोग वहीं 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 जन्म लिए था होते इस देवलोक में, वे लोग भी उनका मित्र बन गए। वे 33 लोग थे फ्रेंड्स में, उन 33 लोगों को एक आदमी को उस तावतीस देवलोक में 1 करोड़ परिवार मिला, तो 33 लोगों को 33 करोड़ परिवार। इस प्रकार तावतीस देवलोक में 33 करोड़ हो जाता उन लोग सब देवी देव लोग, देवता लोग। तो इस प्रकार वो मघ कुमार 7 व्रतों का पालन करके शक्र देवराज इंद्र बन गया। भगवान बुद्ध जी कहते हैं कि उस शक्र देवराज इंद्र का कई नाम है। क्या है वो नाम? भगवान बुद्ध जी बताते हैं कि शक्र देवराज को मघवा कहते हैं। क्यों आखिर उसको मघवा कहते हैं? क्योंकि मनुष्य लोक में उसका नाम मघ कुमार था। भगवान बुद्ध कहते हैं उसको पुरिंदद कहते हैं। क्यों? भगवान बुद्ध अर्थ बताते हैं कि वो मनुष्य लोक में रहते समय सबसे पहले दान देता, सबसे पहले पुण्य करता, सब चीज में सबसे आगे रहता था, दान पुण्य में, अच्छे कार्य में, इसलिए उसको पुरिंदद कहते हैं।
भगवान बुद्ध जी कहते हैं कि उसको शक्र कहते हैं, पाली में कहे तो शक्र। क्यों? भगवान कहते हैं कि वो मनुष्य लोक में रहते समय दान ये सब कुछ भी काम करता तो सजा धजा करके, किसी को दान देता तो सुंदर से पैक करके, सजा करके, सुंदर से पैक करके, ये करके अच्छा से दान देता था। भोजन ये सब कुछ दान दे तो पूरा अच्छा से देता था। भगवान बुद्ध जी बताएं इस प्रकार देने से उसको शक्क कहते हैं। भगवान बुद्ध जी और कहते हैं कि उसको वासव कहते हैं। आखिर क्यों? वो मनुष्य लोक में रहते समय बहुत सारे लोगों को घर बनाकर दान दिया। घर बनाकर दान देने के कारण उसको वासव कहते हैं। और कहते हैं सहसख, उसको सहसख कहते हैं। क्यों? शक्रदेव राजेंद्र जी के पास हजार नेत्र के जैसा एक क्षण में हजार बातों को सोच सकते हैं। जैसे हम लोग को मानिए तो अभी एक बार में एक ही चीज़ के बारे में सोच सकते हैं। मान लीजिए अभी सोचेंगे क्या किसी दूसरे घर के बारे में, तो सिर्फ एक चीज़ सोच सकते हैं, उसको नहीं एक ही बार हजार चीज़ के बारे में सोच सकता है, तो उसको सहसख कहते हैं। और उसको सुजमपति कहते हैं। उसका कारण क्या है? भगवान बुद्ध जी बताएं, उसकी एक पत्नी है देवलोक में जिसका नाम है सुजा, इसलिए सुजा का पति सुजमपति हो गया। तो भगवान बुद्ध जी कहते हैं इस प्रकार से वो मघ कुमार 7 व्रतों का पालन करके शक्र देवराज इंद्र का पद पाता है। बाद में क्या हुआ देखिए, और एक बात हम विशेष बात बताते हैं। उस तावतिंस देवलोक का आयु कितना है? भगवान बुद्ध जी कहते हैं मनुष्य लोक में 100 साल, वहाँ एक दिन रात होता है सिर्फ। कितना साल? मनुष्य लोक में 100 साल, वहाँ एक दिन रात। इस प्रकार से वहाँ एक दिन रात है तो उस प्रकार से 30 दिन एक महीना, इसके बाद एक साल, इस प्रकार से वहाँ का आयु 1000 साल है। मनुष्य लोक का आयु से ले लेंगे तो 3 करोड़ 60 लाख साल है वहाँ का आयु उम्र तावते देवलोक का। तो इस प्रकार वो पुण्य करके भगवान बुद्ध जी कहते हैं शक्रदेव राजेंद्र का पद पाया। भगवान बुद्ध के समय वो शक्रदेव राजेंद्र जी भगवान बुद्ध से एक बार प्रवचन सुनने आता है। एक बार भगवान बुद्ध जी इंद्रसाल नाम की गुफा में रहते हैं, जो अभी राजगीर की कुछ दूरी पर है। गुफा में रहते समय वो शक्र जी आते हैं, भगवान बुद्ध से प्रवचन सुनते हैं। वो शक्र जी श्रोतापन्न हो जाते हैं। श्रोतापन्न होकर के वापस वो देवलोक जाते हैं। तो देखिए इस प्रकार भगवान बुद्ध जी से प्रवचन भी सुने कई बार आकर के। ये सारा विस्तार सक्कपय्य नाम के सूत्र में है, दीघ निकाय में है। उसी सूत्र को सुनने के बाद वो श्रोतापन्न हो जाता है। तो इस प्रकार से बहुत अद्भुत घटना है ये। तो इन व्रतों का पालन करने से ही वो शाक्र देवराजेंद्र का पद पाया। अभी कोई कोई लोग सोचते हैं क्या कि ये स्वर्ग झूठा है, भगवान बुद्ध कभी नहीं बताए हैं। अरे वे लोग क्यों इस अंधविश्वास में हैं? भगवान बुद्ध का सूत्रों को पढ़िए। भगवान बुद्ध से स्वयं मिलने आया शाक्र जी। संयुक्त निकाय में ये सारा विस्तार है। लोग कहते हैं कि हिंदू में भी शाक्र जी है, ऐसे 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 कैसे हो सकता है, हिंदू में भी देवताओं हैं। तो होता क्या है ना कि ये शाक्र देवराज इंद्र जी भगवान बुद्ध का श्रावक बन जाता है, शरण में जाता है। तो बाद में क्या होता है ना कि बाद में भगवान बुद्ध का धर्म इंडिया से नष्ट हो जाता है और भगवान बुद्ध जी के धर्म से संबंधित एक देवता रहता है जो बहुत मदद करता है, वो है शक्र देवराज इंद्र जी। तो बाद में जब धर्म नष्ट हो, होते होते गया तो बाद में शक्र जी को एक छोटा मोटा देवता के रूप में बना दिया। अभी आप लोग देखोगे बहुत हिंदू धर्म में बहुत सारे वीडियोस में शक्र देवराज इंद्र को सब शक्तिशाली देवता नहीं, छोटा मोटा देवता, बहुत बार हार जाएगा या डरपोक जैसा भागता ऐसा ऐसा बना है। बहुत वीडियो में हम भी देखें, हम भी पहले यही मानते थे, लेकिन ये सत्य नहीं है। शक्र देवराज जी बहुत शक्तिशाली देवता है, बहुत शक्तिशाली है, बहुत शक्तिशाली है। लेकिन क्या होता है, भगवान बुद्ध का धर्म को, धर्म से संबंधित होने के कारण शक्र जी को नॉर्मल देवता बना दिया गया आजकल दूसरे धर्म में, परंतु वो सत्य नहीं है। जो कोई अगर ये पूरा त्रिपिटक पढ़ता है तो उसको समझ में आएगा कि आखिर क्या है सत्य, आखिर क्या है सुगति। तो इसलिए ये घटना था शक्र देव राजेंद्र जी का, 7 व्रतों का। तो आप कोशिश करिए, 7 व्रत क्या, एक व्रत भी अगर आप सही से पालन करते हैं तो वही आपको सुगति लेकर के जाएगा। 7 व्रत में तो बहुत शक्ति है, बहुत शक्ति है। वो 7 व्रत क्या था, एक बार फिर से हम लोग दोहरा लेते हैं। जीवन भर माँ पिता को सेवा करता है वो, जीवन भर बड़े बूढ़े लोगों को सेवा सत्कार करता है, गौरव करता है, जीवन भर मधुर वाणी ही बोलता है। अरे ये मधुर वाणी तो बड़ा ही अद्भुत है। मधुर वाणी से बड़े बड़े लोगों का दिल को जीत सकते हैं। जीवन भर वो चुगली नहीं करता, जीवन भर वो सत्य कहता है, जीवन भर वो क्रोध नहीं करता। अगर क्रोध आ भी जाए तो वो तुरंत मिटा देता है, जीवन भर वो दान देता है। ये 7 व्रत को पालन करके शक्र देवराजेंद्र बन गया। एक घटना बताते हैं हम। एक बार शक्र जी देवलोक में रहते समय रहते समय क्या होता है, एक दानव, एक असुर आता है शक्र देवराज जी का भर में, राज राजभवन में आ जाता है। उस समय वो वहाँ पर नहीं रहते हैं शक्र जी, बाकी देवगण बैठे रहते हैं। वो क्या करता है कि मेन कुर्सी पर जाके बैठ जाता है, सिंहासन पर। अभी राक्षस रहता है, वो असुर रहता है। बाकी देवताओं लोग डांटने, अरे तू कौन है, नीच है, तुम हमारे शक्र जी का आसन पर बैठ गया, ऐसे खूब डांटने लगा। परंतु पता है क्या हुआ, जितना डांट रहा डांट रहा, वो राक्षस, वो असुर और सुंदर होते गया, और बड़ा होते गया, और विशाल होते गया, और शक्तिशाली होते गया। ये लोग डांट रहा डांट रहा, वो और बड़ा होते गया। एक देवता जाके चुपके से बताया शक्र जी को, उनका कमरा में जाके जहाँ थे। शक्र जी तुरंत समझ गया, हाँ वो राक्षस, वो असुर अनिवार्य रूप से गुस्सा को भोजन बनाने वाला है, गुस्सा है उसका भोजन, इसलिए वो शक्तिशाली हो रहा है। शक्र जी उसके पास आए, आकर के अपने घुटने टेक कर बताते हैं, हाथ जोड़कर कहते हैं कि मेरा नाम शक्र है, मेरा नाम शक्र है। प्यार से कहने लगे। प्यार से कहने से कहने से क्या हुआ, वो धीरे धीरे वो राक्षस छोटा होते गया, वो छोटा होते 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 अंत में बहुत छोटा हो गया और गायब हो गया। गायब होने के बाद शक्र जी कहते हैं कि देवगणों, जानते हो वो असुर जो था गुस्सा को अपना भोजन बनाने वाला था, गुस्सा को, तो मैं उसे इस प्रकार से मैत्री किया इसलिए वो खत्म हो गया। इस प्रकार से देखिए शक्र जी मनुष्य लोक में भी गुस्सा नहीं किया, मग कुमार रहते समय वही आदत वहां भी आ गया, गुस्सा नहीं आता। एक बार कहते हैं वो, क्या कहते हैं, कुद्दाहं न फरुसं ब्रूमि न च धम्मानि कित्तये सन्निघन्नामि अत्तानं संफस्सं अत्थमत्तनोति। वो कहते हैं कि मुझे सामान्य रूप से कोई आसानी से गुस्सा नहीं दिला सकता है। अगर <clears throat> कभी भी मतलब सामान्य रूप से कोई गुस्सा नहीं दिला सकता है, और मुझे गुस्सा आ भी गया तो कभी भी मैं कठोर वाणी नहीं बोलता हूँ, कठोर वाणी नहीं बोलता हूँ। मैं जानता हूँ कि ये गुस्सा मेरे लिए खतरा है, ये जान करके मैं अपने आप के अंदर में गुस्सा उत्पन्न होने नहीं देता हूँ। अगर हो भी जाता है तो उस गुस्सा को दूर कर देता हूँ। देखिए कितना श्रेष्ठ कहते वाणी कहते हैं वो, कठोर वाणी नहीं बोलते हैं वो। मनुष्य लोक में वो कठोर वाणी नहीं बोलते थे, वहाँ जा कर के भी वही आदत है। मनुष्य लोक में गुस्सा नहीं किए, वहाँ जा कर के भी गुस्सा नहीं आता।
तो इस प्रकार वो सातों व्रत पालन करके वहाँ सुखी से गए और सुगति में जाने के बाद ही श्रोतापन हुई भगवान बुद्ध का धर्म सुन करके। इसलिए आप इन गुणों को भी अपनाएं अपने जीवन में, आप लोगों का भी कल्याण होगा, आप लोगों का भी मंगल होगा। इसलिए आप लोग भी ये 7 व्रतों को अपने जीवन में उतार लीजिए, आप सभी का कल्याण होगा। तो देखिए इस प्रकार भगवान बुद्ध जी सारे रहस्यों का उजागर करने वाले हैं। क्या कर्म से कोई शाक्र देवराज इंद्र का पद पाता है, तो क्या करने से कोई नरक जाता है। अपनी आँखों से देखें, दिव्य चक्षु से देखें और हम लोगों को बताएं, हम सभी लोगों का कल्याण के लिए। इसलिए भगवान बुद्ध के कारण ये सब हम लोगों को मिला। भगवान बुद्ध नहीं होते तो हम सभी लोग अपनी आंखों पर पट्टी बंधे रहते, हम सभी लोगों की आंखों पर, और जो दुनिया में बताता वही सब हम लोग मानते जाते। परंतु भगवान बुद्ध सत्य दिखाएं, सत्य देखें, सत्य दिखाएं। उन भगवान बुद्ध को हम सभी लोगों का, हम सभी लोगों का नमस्कार हो। नमो बुद्धाय।